हेलो शुडेंट्स बाल मंदिर बाड मेर के इस यूट्यूब चैनल पर आप सब का हार्दिक स्वागत है आज इस वीडियो में हम मज सौर्ट के बारे में चर्चा करेंगे मज सौर्ट डिवाइड एंड कॉनकर तक्नीक पर आधारित एक सौर्टिंग एल्गोरिदम है इसके अंदर हम अन्सौर्टेड लिष्ट को दो स्टेप के अंदर सौर्ट करते हैं फर्स्टेप में हम इस अन्सौर्टेड लिष्ट को सब लिष्ट के अंदर डिवाइड करेंगे हम तब तक लिष्ट को डिवाइट करेंगे जब तक कि हमारी लिष्ट में एक element नहीं रजाता है हमारी किसी सब लिष्ट के अंदर एक element नहीं रजाता या फिर हमारी लिष्ट आगी further divide नहीं होगी second step के अंदर हम उन सभी सब लिष्ट को क्रमबत तरीके से जोड़ते हुए last में एक sorted list को प्राप्त करेंगे तो चलिए इसको एक example के जरी हम लोग समझते हैं हमारी इस पास में एक unsorted list है ठीकें इस list को अब जैसे कि मैंने आपको कहा था कि हम इससे सब list के अंदर divide करेंगे सब list में divide करने के लिए हम इस list का midpoint निकालेंगे midpoint कैसे निकालेंगे midpoint निकालने के लिए हमें जो यह हमारी LA list है इसको मैं एक बार indexing number देता हम जैसे कि इसका first element है 0 यह 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 total 9 element की मैंने एक unsorted list लिए है इसका जो first element होगा उसको हम कहेंगे lower bound और जो इसका last element होगा उसको हम कहेंगे upper bound अब midpoint निकालने के लिए मैं क्या करूंगा इससे निकलूंगा midpoint में lower bound plus upper bound divide by 2 यहाँ पर lower bound is 0, upper bound is 8 0 plus 8 divide by 2 तो कितना निकली हमारा 0 plus 8 is 4 4 divided by 0 plus 8 is 8 divided by 2 मतलब कितना निकला 4 मरा के midpoint निकला 4 अब एक list हमारी हो जाएगी 0 से लेकर 4 तक एक list हमारी हो जाएगी 5 से लेकर 8 तक एक list मेंने क्या बताई एक list मेंने आपको बताई 0 से लेकर 4 तक 0 1 2 3 & 4 एक list हमारी हो जाएगी 5 से लेकर 8 तक 0 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 अब इन सब पर क्यों से लेमेंट उनको प्लेस कर देते हैं लिष्ट को हम तब तक डिवाइट करेंगे जब तक कि हमारी लिष्ट के अंदर एक सिंगल एलिमेंट नहीं रहता तो आगी ये list और डिवाइट होगी इसमें भी हम सेम कंसेप्ट को अपनाएंगे मिटपयंट निकलेंगे तो इस list के लिए lower bound 0 अपर bound 4 तो क्या हो जाएगा 0 more 4 and divide by 2 तो जाएगा 2 और इस list के लिए मिटपयंट होगा होगा 5 plus 8 divided by 2 मतलब कि 5 और 8 13 तेर्यट और तो 6 तो इसके लिए लिस्ट, इसके लिए मिट्पोंट निकला, तो मारे एक लिस्ट देएगी, 0, 1, 2, 0, 1, 2, 15, 5, 8, और एक लिस्ट दमाने देएगी, 3 and 4, यहाँ पर मिट्पोंट 6 निकला, एक लिस्ट दमाने देएगी, 5 और 6, यहाँ पर एक लिस्ट होंगे, 1 और 16, एक लिस्ट हमारी हो जाएगी है, यहाँ पर 20, 18 and 7 and 8, ठीक है, आगे अभी भी हमें सब लिस्ट के अंदर एक लिमेंट नहीं मिला है, तो इससे भी हम आगे फर्दर और डिवाइट करेंगे, 0 प्लस 2, इस लिस्ट के लिमिट्पोंट क जीड़ो, वन, फिस्टीन, फाइफ, एक लिस्ट नहीं जाएगी 8, इस में क्या होका, 3 प्लस 4, 7, 7 डिवैड बाइ 2, पिता होके 3, यहाँ वेक लिस्ट नहीं जाएगी यहाँ जाएगी हमारी 3, ठीक है, उपर दो में लिख्रा हूंगे, इंडेक्स नमबर है, यहाँ पर 6 5 plus 6 होते हैं 11 11 divided by 2 मतलब 5 तो मिट पॉंट के निकला 5 तो एक लिस्ट मेरी के हो जाएगी 5 तो यह हो जाएगी 6 यहाँ पर हम लिस्ट को डिवाइट कर देंगे 20 याद रखना बच्चों कि हम जो लिस्ट को डिवाइट कर रहे हैं मिट पॉंट के अधार पर कर रहे हैं हम हर लिस्ट का मिट पॉंट निकाल रहे हैं और मिट पॉंट के अधार पर हम लिस्ट को डिवाइट करते चल रहे हैं तो इन सभी लिस्ट के अंदर एक एक element है तो ये सारी लिस्ट आगी फर्दे डिवाइट नहीं होगी लेकिन जो ये लिस्ट है इसमें अभी भी दो element है तो इसका midpoint के निकलेगा 0 प्लस 1 0 प्लस 1 होता है 0 प्लस 1 होता है 1 1 डिवाइट बाइ 2 मतलब integer division है तो कितना जाएगा 0 एक list नमारे हो जाएगी 0 एक list नमारे हो जाएगी ये ठीक है अब ही हम कहां पर है हमारा point रखाए है यहां पर है हम यहीं से दुबारा उसको merge करना भी शुरू करेंगे जैसा कि students हमारा जो merge sort होता है यह not in place sorting algorithm पर आधारी sorting है तो not in place sorting में क्या होता है कि not in place algorithm होता क्या है not in place sorting algorithm के अंदर हमको एक extra space क्याव सकता होती है क्योंकि हमारा merge sort भी not in place sorting है तो इसके अंदर हमको extra space क्याव सकता होगी अब हम जब second step के अंदर इन सभी sub list को merge करना सुरू करेंगे तो हमको एक extra list किया सकता होगी ठीक है जैसे कि मेरा भी cursor यहाँ पर है अब मुझे पहले मैं इन लनों को merge करूँगा फिर इसके साथ इसको merge करूँगा और फियुद इनके साथ इसको merge करूँगा इनको merge करूँगा इन ञडलो और फिर last में हम वापस इन सबको merge करकर कि strordo सोर्ट को प्राप्त करेंगे इक बात के ध्ज्यान रखना स्टुडेंट कि जब भी रिश्ट को sort करना सुरू करेंगे तब इसको इनमें जो लिश्ट के जो elements होंगे, उनको क्रमबद तरीके से list के अंदर जोडते वे चले जाएंगे, जिससे हमको last में एक सौटी list प्राप्त है, चलो देखते हैं, यहाँ पर मैंने एक sublist लेली, अब देखो स्था, sublist के अंदर कितने element आएंगे, मतलब मुझे कि किती बड़ी सब्लिष्ट लेनी है यह डिपेंट करता है कि मेरी जो यह दो सब्लिष्ट है जिनको मुझे कम्बाइन करना है इनको मुझे मर्च करना उनमें कितने ऐलिमेंट है यहां पर मेरी बास दो सब्लिष्ट है इसमें 15 एक ऐलिमेंट इसमें 5 एक ऐलिमेंट तो मुझे इन दोनों elements को क्रम बत तरीके से इस list के अंदर add करना है तर मैं इसके लिए में क्या करूँगा इन सभी elements को आपस मैं compare करवाऊंगा जैसे कि मैंने इस list के element को compare करवाया है इससे इसमें 15 है इसमें 5 है 5 greater than 5 15 greater than 5 तो इसमें छुटा कौन सा है 5 तो हम आगे कर दें आगे इस list के अंदर आगे डलेंगे 5 अब इस list के अंदर जो 5 ता वो आ चुका है अब यह list मारी खतम हो गई अब बचिये यह वाली इसमें 15 है इसको यहां पर हम प्लेस कर देंगे हरे है उकिए अब जो हमारा पास है एक मारा पास है एक यह है एक यह सब सिलीस्टे मुद्ट कालें 17 15 सिल्एब апव इसमें के अर जिर्दफ तो सबिस्ट ओगी उसके अंदर बितन डुट Glaladam 1, 0, 1, 2 अब एक list नमर पास ये है एक list नमर पास में ये है वैसे ही अब जैसे यहां मने compare करते हुए element को list के अंदर add किया था वैसे यहां भी करेंगे इस list का element 5 compare किसे होगा इस list का element 8 से जो छोटा होगा उसको हम आगे place कर देंगे छोटा कौन सा है यहां पर 5 तो 5 यहां आगया यह हो गया अब हमारे कट सका जाएगा यहां पर अब इसमें क्या है 15 15 compare होगा 8 से छोटा कौन सा है 8 तो हम इसको हम 8 यहां लिख देंगे अब यह लिष्ट होगी है मारे पूरी लिष्ट में अभी तक 15 बचा है उसको हम इस जवा पर place कर देंगे अगे बास समझ में अब अमरे पास में यह और यह लिष्ट है इसके लिए एक लिष्ट बनेगी यहां पर 24 यहां पर 3 compare करेंगे तीन चोटा है तीन यहां लिख देंगे और यहां पर श्यां देखना दोस्तो हम जो लिष्ट कर रहीं इसको हम बढ़ते वे करब में सोट कर रहें अगर घड़ते वे क्रम में सोट कर ते तब हम बड़े को अगे तिस में तीन element है इसमें दो element है तो एक लिस ने हैं कि हमारी extra यहां पर Federal element 3 से च्षोटा कोंसा स्थी सोटा कोंसा 3 च्रीं आज़ेगा कुंपैर तो i29ेम चन्ति-ठीफä नियों मैरा 24 च्षoter कोंच सी नियों मत्रुटम८ुद स्थी Am just so गंपर होगा 24 से तो फोटा कौन सा है 15 यह देगा 15 अब यह लिश्ट हमारी पूरी हो गई अब हम इस लिश्ट के अलेमेंट को यहां पर प्लेस कर देंगी जो बचावा अलेमेंट है तो यह होगी है हमारा 24 ठीक है तो हम देख सकते हैं कि इस मेन लिश्ट का जो लेफ साइड हो चुका है अब राइट साइड को गरें किसी तरीके से तो यहां पर क्या आएगा यहां पर क्या आएगा 18 & 20 यहां दखना कि हम लोग उसको साइड करते हुए लिश्ट को इसमें एलिमेंट एड कर रहे है यहां पर काम करेंगे अब यह लिश्ट को साइड करेंगे उपर जो में लिख रहा हूंगी इंडेक्स नंबर है कि क्या है अभी वन में कंप्यार होगा 18 से चोटा कौन सा है वन तो यहां पर वन आ गया फिर 16 कंप्यार होगा 18 से चोटा कौन सा 16 16 यहां आ गया फिर यह लिश्ट हो गई अभी इसके जो एलिमेंट राइट यहां पर प्लेस कर देंगे अब हमारे पास में जो लेफ साइड में लिश्ट यह थी सोटेड है और राइट साइड में जो लिश्ट थी यह थी यह भी साइड अब इन दौनों लिश्ट को मिला करके एक कम्प्लीट साइड लिश्ट का मिरमाण करेंगे ठीक है जगह कम है तुम राउपर लिख रहाँ है तेड़ा जरह है वह बात नहीं इसमें तुर्ट अलिमेंट होंगे इस सब लिस्ट के अंदर फाइट यहां पर फोर यहां पर होंगे तुटल नाइन अलिमेंट होंगे 1,2,3,4,5,6,7,8 और 9 जिरो,1,2,3,4,5,6,7,8 ठीक है इसमें भी सेम काम करेंगे यह लिश्ट का जो फर्स्ट अलिमेंट है इसको बार सा करता हूं मैं आईप्ञे के नाम से कुनूद करता हूं इसको करता हूं जए पौइंटर के नाम से और इसको करता हूं जेफिए यहत्तिए तीनों पॉंट है हर जगा चलेंगे हर लिष्ट के अंगर तो देखिए यह मेरी एक सब लिष्ट है यह में जूसरे सब लिष्ट है इन दरनों को मुझे मर्ज करकर करकर एक तीसरी अनसोर्टिड रिष्ट को निर्मान करना है अब इसके फर्स्ट अलेमेंट से क्युक्त रेकिता है एक को में डाल दूँगा यहाँ पर इसका यहँद्ट बेस हो गया ऐसका कर्सल आगे बढ़ जायेगा जे अब यहां जाएगा तीन अभी भी compare होगा तो आई हमारा यही रहेगा के वाला हमारा करसल अब आगे बर जाएगा के हमारा आगे यहां पर इसके lower bound के उपर हमने element को place कर दिया है ठीक है अब 5 compare होगा 16 से छुटा कौंसाई 5 तो यहां जाएगा 55 यहां पर एट compare होगा 16 से छुटा कौंसाई 8 तो यह कहँ जाएगा 8 यह आगे बर जाएगा यह भी अगे पर जाएगा 15 compare 16 से चुटा कौन सा है 15 तो यह 15 यह अगे बर जाएगा यह भी हमारा अगे बर जाएगा अब चौछ कंपार होगा 16 से चुटा कौन सा है 16 तो आप यह यह रहेगा हमारा J वाला करसर बढ़ेगा यह जाएगा 16, चोईस खंपेर होगा 18 से, छोटा कौन सा 18, तो यह जाएगा 18, पर सबागी बुर्करी यह आ गया, अब 24 खंपेर होगा 20 से, छोटा कौन सा 20, यह 20 खंपेर, यह लिस्ट तो हमारी पूरी हो गई, इसका 24 बचा है बस, उसको हम यहां पर प्लेस कर देंगा, तो देखिए, यह जो my list थी, यह unsorted list थी, इसको हमने merge sort के दौरा, 2 step के अंदर sorted list के अंदर convert कर दिया, यह अब list देख सकते हो, पुरी पुरी हमको जो list, wrapped ही है, क्यों कैसी है sorted list ठीक है merge sort की time complexity होती है o n log n ठीक है students आप में से मुझे किसी ने कहा था किस तर merge sort का हमको program भी समझा हो जैसे मैं आपको program समझा देता हूं लेकिन आपको मैं बता दूँ आपका practical exam वैसे हो गया है theory exam है तो theory exam में क्या है कि merge sort की theory आने की chance ज़्यादा होंगी ठीक है तो आप merge sort का example उसका algorithm उस पर ज्यादा देना लेकिन हाँ program भी आते हैं लेकिन program बनाना इतांस से सोड़े कम है फिर भी आपको program समझा देता हूं यह है हमारा merge sort का program चली इसे समझते हैं यह दू header files है has include stdu.h और has include conu.h इसके बाद हमने एक symbolic constant लिया है जिसमें max ले लिया 10 के बराबर फिर हमने एक global array लिया है global array में जो element लिये हैं यह हमारी unsorted list होगी जिसको माँगे sort करेंगा ठीक है उसके बाद में एक जैसे कि मैंने बताया कि merge sort एक not in place sorting algorithm है तमको एक extra list के जोत पड़ेगी उसके लिए मैंने list ले लिए जिसमें लिए element ले ले 10 10 size के मने एक list ले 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 उसके बाद एक merge function बनाया है merge function के बाद में यह पर short function बनाया है इनको बाद में समझेंगे फिर बनाया main function हम program start करते हैं कहों से main function से तमाय word main function के अंदर यह हमने गरेब लिक्लर किया i जो error को error element को प्रिंट करवाने के लिए काम में आएगा अब देखो before sorting हमारी list क्या होगी उसको हमने इस for loop के through print करवा दिया अब हम इस list को करेंगे sort मतलब इस list को divide करना start करेंगे तो sort नाम का function में इसमें बनाया इसमें क्या पास क्या है 0,max-1 max-1 मतलब है अगर मेरे पास में 10 element है उसको में start करूँ 0 से तो last time किस position में होगा 9 position में होगा 0,9 max-1 अब आते हैं sort वाले function के अंदर यहां lower bound में क्या गया 0 upper bound में क्या गया 9 जैसे कि हमने यहां list लिए आप देख सकते है यह lower bound में था 0 upper bound में था 8 तो वैसे ही इसमें 9 element है लेकिन हमारी list में कितने 10 elements है तो lower bound में जाहेगा 0 upper bound में जाहेगा यहां पर 9 अब आप जानते हैं लिष्ट को divide करने के लिए midpoint निकालते हैं तो मैंने mid नाम का एक variable ले लिया अब एक condition लगाईए if lower bound less than upper bound इसा कहा मतलब है देखिए हम list को तब तक divide करेंगे जब तक हमारा lower bound upper bound से less than है जिस case के अंदर lower bound और upper bound बरबर हो जाएगा उस case में हमारी list आगी further divide नहीं होगी तो हमारी condition क्या डाली है हमने कि हम list को तब तक divide करेंगे जब तक हमारा lower bound less than upper bound है अब इसके अंदर आए mid point निकाला हमने lower bound plus upper bound divided by 2 ऐसी निकालते mid point उमने देखा था प्रभी प्रोग्राम के अंदर अगर नहीं समझ में आया तो दुबार से एक बार वीडियो को देखना स्टार्टिंग से उसके बार हमने किया वापस recurs देखो यहां किसी में लिस्ट को दूर इवइड किया गैजिकаз यहां कई बार करना है नहीं किसका यूज्ट कहया है है रिकर्सन का उज्सका है का तो अब यह फंक्स, नहीं हां लोजिक काउन सा है? रिकर्शन का देखिये एक लिश्ट हमारी हो जाएगी, जैसे हमने किसी मेन लिस्ट को लूर लिभाइट किया, एक लिस्ट हमारी हो जाएगी, क्लिप लोवर बाउन से अपर बाउंट क्यों कि जब भी हम merge करते हैं तो हमारे पास में 2 sub list होती है माना कि तरह से कि एक यह sub list है एक यह sub list है ओके तो इसका एक lower bound होगा इसका एक mid point होगा जानते हैं कि mid point शुरू में क्या था 4 तो mid point एक list होगी हमारी lower bound से लेकर mid point तर एक list होगी हमारी mid plus 1 से लेकर upper bound तर इसलिए हमने क्या पास किया lower bound upper bound और lower bound mid point और upper bound अब आते हम इस merge sort के आंदे ठीक है मैं यही से आप इसी list साब को समझा रहा हूँ वैसे छोटी list में भी सेम काम होगा लेकिन इसलिए आपको समझाने के प्रपस से मैंने बड़ी list को ले रहा हूँ मैं ठीक है अब इस list को अगर मैं merge करना चाहूँ तो यहां lower bound किता जाएगा 0 mid point किता जाएगा 4 अब यहां पर तीन वेरिबल ही L1 L2 और आई देखो L1 जो है वो list L1 का L1 के first element पो point करेगा मतलब जहां पर मैंने यहां पर आई जो point यहां पर कौन सा काम करेगा list 2 के लिए मैंने लिए L2 और जो sorted list बनेगी हमारी पिसके लिए मैंने i अब L1 में डाल दिया मैंने lower bound मतलब 0 L2 में डाल दिया मैंने mid plus 1 mid किता था हमारा 4 4 plus 1 हो गया 5 तो इस list का first element चला गया L2 के लिए ठीक है और जो हमारी list जो बाद में sorted list बनेगी उसका i मैं क्या डाल दिया हमने LB मतलब 0 मतलब यह कहां से start होगी 0 से अब यह list हमारी कब तक चलेगी जब तक हमारा L1 less than less than equal to mid point है L1 less than equal to mid point और यह कब तक चलेगी यह वाली list जब तक कि हमारा L2 जब तक हमें जब तक हमें यह जो हमारा L2 है less than equal to होगी अपर बाउंड के और आई प्लस प्लस मतलब यह list हमारी जागे देदेदे पढ़ती रहे चलिए देखते है अब हम list के first element को दूसरी list के first element से compare कराएंगे जो element छोटा होगा उसको हम डाल देंगे second हमारी next हमने list लीती जिसमें हम sorted element डालेंगे उसके first element पर और हमारी list के अगर बाइचांस यह कंट समभाई true होती है इसका मतलब क्या है list 1 का first element list 2 के first element से छोटा है जो छोटा element होगा हम उसको आई अभी कितना है हमारा second list में जिस list को हम sorted करेंगे उसमें आई अभी हमारी जिता है lower 1 0 उसके 0 पर हम उसको place कर देंगे और L1 को plus plus कर देंगे लेकिन अगर हमारा second list का first element छोटा निकल जाता है जैसा कि हमारी इस case के अंतर यहां पर हुआ था यह list का हम आगे निकला था मतलब हम इस condition में जाकर कि यह अले condition में जाएंगे और B of I यहां पर जाएगा हमारा second list का first element है और क्या करते हैं कि L2 plus तो तब यह आगे plus plus हो जाएगा यह आगे बढ़ जाएगा लेकिन इधर ही रहेगा अगर यह जाएगा निकलता है यह आगे बढ़ जाएगा और यह इधर ही रहेगा लेकिन हर केस के अंदर यह तो हमारा आगे आई तो हमारा आगे बढ़े गए यह हम कब तक करेंगे जब तक कि हमारी list जो 1 है वह less than equal to midney है और जो list 2 है वह less than equal to upper bound इस तरिके से हम लिष्ट को place कर देंगे अब उसके बाद में जब माना कि इन में से कोई भी एक condition है यह हमारा एंट कंडिशन लगाई है तो लोग कंडिशन एक साथ true होनी चाहिए अगर इन दौनों लिष्ट में से एक भी list हमारी एक जोस्ट हो जाती है ठीक है तो हम क्या जाएंगे लूप से बाहरा जाएंगे उसके बाद जो भी list बची होगी हमारी माना कि इस इसके अंदर हमारी यह जर लिष्ट अग्जिश्ट हो गई तो हमारे 24 element बचा था तो इस element को हमको इस list के अंदर place करना है तो हम क्या करेंगे simply मैंने L1 list के लिए भी condition लगई है L2 list के लिए भी condition लगई है जिस पर लिष्ट के अंदर element बचेगा हम उसको B of I मतलब I तो दीद्र आके बढ़ता रहेगा I की जो भी position होगी उस position के उपर वो element हमारे place होते जाएंगे ठीक है अब जब last में हमको पुरा list sorted हो जाएगा फिर हम जैसे हमारा main array कोई सा था? A B array हमारा कोई सा था? एक temporary array जिसके अंदर हमने list को sort किया था List sort हो जाने के बाद में हम simply इस B वाली array की जो values है sorted values को copy कर देंगे A के अंदर और बाद में कर्सर बाद में यहां जाएगा और बाद में हमारा sorted जो array है वो हमारा का हो जाएगा? प्रिंट यह हमारा है merge sort का प्रोग्राम अक्सा करता हूँ आपको यह समझ में आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो अपने स्कूल की चनल को सब्क्राइब करें और बेल आइकन की गंटी बजा दें इससे क्या होगा आपको हर एक नई वीडियो की नोटिक्रेशन आपको अपने मुबाइल पर मिल जाएगा धन्यवाद